पहले मैसेज और अब letter. मैसेज और letter क्या? दोस्तों, पहले Electricity Bill के fraud के लिए हमारे मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आता था। मैसेज में लिखा रहता था कि आपका Electricity Bill आज रात को 9 बजे से डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा क्योंकि आपका पेमेंट नहीं हुआ है। और उसमें एक कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया रहता था जिसमें बोला जाता था कि आप इस नंबर पे फ़ोन करें और फ़ोन करके इमीडिएट अपना Electricity Bill डिसकंटिन्यू होने से बचाएं। इसके लिए, इस SMS के लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप मेरे वीडियो बॉक्स में जाएं और वहां पे मेरे वीडियो को देख सकते हैं। आज का वीडियो WhatsApp के लिए है। अभी WhatsApp पे एक letter आता है, ये वही है सेम चीज, वो SMS आता था और ये WhatsApp पे letter आता है, Electricity के fraud के लिए ही आता है। ये fraud message है जो कि इसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका Electricity Bill डिसकंटिन्यू हो जाएगा, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इस नंबर पर, दिए हुए नंबर पर फ़ोन करें। अभी मैं आपको letter दिखाता हूं। ये देखिए दोस्तों, ये वो letter है, आप ऊपर लोगो देख पा रहे हैं, उसके बाद नीचे दिया हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका इंग्लिश में लिखा हुआ है your electricity bill discontinue, आपका Electricity जो है वो काट दिया जाएगा रात को नौ बजे नौ बजे। अगर आप इसे कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इस नंबर पे फ़ोन करें। देखिए आप लाइन बाय लाइन इस letter को देख सकते हैं साफ साफ क्लियरली। और ये देखिए जो fraud करने वाले हैं उसने कितनी अच्छी तरह से इस पे लोगो बनाया है, लोगो बना करके इस letter को बनाया है। आप इस letter को ध्यान से देखिए, ये letter आपके WhatsApp पे भी आ सकता है क्योंकि ये नया तरह का letter है, नए तरह का मैसेज है जो कि हर किसी को भेजा जा रहा है और ये आज मेरे WhatsApp पे आया है। इसीलिए मैं आप लोग को भी दिखाना चाहता हूं, आप लोग भी इस letter को देख के सतर्क हो जाए। इतना ही नहीं दोस्तों, आपने letter देख लिया है, अच्छी तरह से देख ले और पैनिक होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि Electricity Bill अगर डिसकंटिन्यू करना होता है तो इस तरह का letter Electricity कंपनियां हमें नहीं भेजती है। Electricity कंपनियां, चाहे वो W B C, W B S E D C L हो, वो CESC हो या कोई भी Electricity Bill की कंपनियां हो, कोई भी Electricity कंपनी हो, इस तरह का letter डिसकंटिन्यूएशन का नहीं भेजती है। तो देखा दोस्तों, आपने letter को मैंने जो दिखाया बहुत अच्छा से आपने देखा होगा। इतना ही नहीं, जो नंबर दिया हुआ है इस पे, इस नंबर पे मैंने फ़ोन भी किया।
बहुत बार फ़ोन किया, पहले तो फ़ोन बिजी बिजी बता रहा था, बाद में मुझे फ़ोन कॉल रिसीव हुआ, उधर से फ़ोन आया मेरे पास में और मैं जब बात किया तो मैं उनसे बोला मेरे पास रिकॉर्डिंग्स नहीं है, रिकॉर्डिंग नहीं कर किया मैंने, नहीं तो मैं आपको रिकॉर्डिंग भी सुनाता। तो वहाँ से मुझे बताया गया कि हाँ आप अपना नाम, मैंने अपना नाम बताया। नाम बताने के बाद वो पूछे कि हाँ आपका Electricity Bill जो आपने लास्ट महीने में पेड किया था वो अपडेट नहीं हुआ है और आप आज रात को नौ बजे आपका Electricity कट जाएगा, तो डिसकंटिन्यू होने से पहले आप अपना कंज्यूमर नंबर बताएं। तो मैंने बताया सर मेरे पास तो अभी कंज्यूमर नंबर है नहीं, मुझे याद नहीं है। तो उन्होंने मुझे नाम पूछा, नाम बताने के बाद वो बोले हाँ पहले आप एक काम करिए, पहले आप ट्वेंटी फाइव रुपीज़ दे करके अपडेट करिए। मैं बोला ट्वेंटी फाइव रुपीज़ दे के अपडेट करूँ, मतलब समझा नहीं। वो बोले आप अपना WhatsApp से या फ़ोन पे से एक नंबर दे रहा हूँ, उस पर आप ट्वेंटी फाइव रुपीज़ भेजें और भेजने के बाद कांटेक्ट करें। पैसे तो मैंने नहीं भेजा और उनसे बोला कि इस तरह का fraud ना करें, इस तरह का fraud करने से उन्हें कुछ नहीं होता है, क्योंकि अभी सभी लोग सतर्क हो गए हैं और जो सतर्क नहीं हुए हैं वो मैं आशा करता हूं कि मेरे इस वीडियो को देख के सतर्क हो जाएंगे। और इस तरह का SMS, इस तरह का WhatsApp पे letter आना आने से भी पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। और मैं तो कहूँगा कि वो जो नंबर दिया होता है उस नंबर पे कॉल करने की भी आवश्यकता नहीं है किसी को भी, तो उस नंबर पे कॉल ना करें और ना ही letter का रिप्लाई करें। वो WhatsApp पे अगर इस तरह का letter आता है तो इमीडिएट उसे ब्लॉक कर दे और नंबर को ब्लॉक कर दे और मैसेज को डिलीट कर दे, उसका रिप्लाई ना करें। अगर आप रिप्लाई करते हैं, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ भेजते हैं, उस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के सहायता से वो आपके फ़ोन को हैक करके आपके अकाउंट में फ़ोन पे या पेटीएम में जो पैसे रहते हैं या गूगल पे में, वो कम्प्लीटली fraud हो सकता है। तो इस तरह का ये नया तरह का fraud है, लोगों को पैनिक करके कि Electricity Bill डिसकंटिन्यू हो जाएगा। पहले मैसेज आया करता था, अब इस तरह का letter आता है। तो हमें सावधान रहने की आवश्यकता है दोस्तों, सावधान रहिए, सतर्क रहिए और सावधानी बरतिए। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि मैं इस तरह का आगे भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को बनाता रहूं आप लोगों के लिए, और आप लोग इसे देखते रहें और सतर्क और सावधान रहें। सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले, लाइक और कमेंट करना ना भूले। अगर आपके पास भी इस तरह का मैसेज आया हो WhatsApp पे तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो को लाइक भी करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नमस्कार।